पिंजौर रायतन क्षेत्र के बक्शीवाला गांव में कालका हेल्थ डिपार्टमेंट की टीम ने घर घर जाकर मेडिकल जांच का काम शुरू किया। कालका medical officer incharge doctor Dharmendra, staff nurse ANM के साथ आशा वर्कर अन्य अस्पताल की टीम साथ रही। दोपहर से शाम तक गांव में मेडिकल जांच में खांसी, बुखार और जुकाम को चेक किया जा रहा है। वहीं गांव में सैनिटाइज करने का काम भी शुरू किया गया। साथ ही गांव में सफाई अभियान का काम शुरू किया गया। बख्शीवाला पंचायत के सरपंच हरदेव सिंह ने खुद ही गांव में सफाई अभियान चलाया। वहीं सरपंच हरदेव सिंह ने बताया कि बक्शीवाला गांव में कोई कोरोना पॉजिटिव मामला नहीं आया है, बल्कि यहां से एक व्यक्ति बाहर गया था और वह वापस आने पर बनोई खुदाबख्श गांव में ही गया था, बक्शीवाला गांव में आया ही नहीं था। गौरतलब है कि कालका के बनोई खुदाबख्श गांव में कोरोना पॉजिटिव के मामले आए हुए हैं, जबकि बक्शीवाला सरपंच हरदेव सिंह ने सिरे से इनकार करते हुए कहा कि बक्सीवाला से गया एक व्यक्ति बनोई खुदाबख्श गांव में गया था और वापस आने पर वह व्यक्ति बनोई खुदाबख्श गांव में ही रुका रहा, वह बक्शीवाला गांव में आया ही नहीं था।
हमारे गांव मीरापुर बख्शीवाला में एक आदमी कालू खान जो कोरोना पॉजिटिव पाया गया है, वो आदमी हमारे गांव में नहीं आया। उसको बड़ोई खुदा बख्श से ही ले जाकर नाडा साहब में कंट्रोल कर दिया गया था और उसके बावजूद हमारे गांव में साफ सफाई का ध्यान रखा जा रहा है और सैनिटाइजर गांव को किया जा रहा है। आज हमारे गांव मीरापुर बख्शीवाला में डॉक्टरों की एक टीम आ रखी है जो डोर टू डोर जाकर हर आदमी से पूछताछ कर रहे, किसी को खांसी, जुकाम, बुखार, कोई बीमारी तो नहीं है। इसके लिए मैं हरियाणा सरकार का धन्यवादी हूँ।